दरशो को नमेशकार आप मुझे देख रहा है MNS News Live पर खबरों की शुरुआत करें इससे पहले एक नज़र आज के हेडलाइन्स पर दिल्ली एरफोर्ट पर पकड़ा एक 30 करोड की ड्रग्स मनी लोडरिन मामले में नीरस सिंग के ठीकानों पर शापे मार एक साल में इतना काम किया है कि उतना चुनिवी सरकारे भी नहीं करती पंजाब में कॉंग्रस प्रदेश अर्देश्य पत्य से बने रहेंगे नेता पार्टी ने इस्तिफा किया नामन्जूर आईए देखते अब खबरे विस्तार से दिल्ली एरपोर्ट पर पकड़ाई 30 करोड की ड्रग्स नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने दिल्ली के इंदिरा गांधी नेशनल एरपोर्ट पर अफगानिस्तान की तीन नागरी को गिरफतार किया है जानकारी की मुताविक ये तीनों नागरी अफगानिस्तान के कंधार से अपने पेट में हीरोईंग छुपा कर लाये थे मनी लॉंडरिंग मामले में नीरस सिंग के ठीकानों पर छापे मारी कई दस्तावे जब प्रवर्द नीरस शाले ने आयरस नीरस सिंग और अन्या के खिलाफ मनी लॉंडरिंग मामले के तार छे जगों पर छापे मारी की इन में कोलकता, मुंबई और पटना में दो-दो जगों पर छापे मारी की गई वही एडी ने इस दोरान कई संपतियों के दस्तावे बैंक खाते और निवेश से जुड़े दस्तावे जबत किये है एक साल में इतना काम किया है, उतना चूनी वही सरकारे भी नहीं करती जमो कश्मीर के राचेपाल सत्यपाल मलीक ने शनिवार को कहा कि देशवासियों को लता है कि राचेपाल एक ऐसा वेक्ति होता है जो गुल्फ खिलता है और लोगों के लिए कुछ नहीं करता वो अपने कार्यकाल की दोरान केवल आराम करता है पंजाब में कॉंग्रेस प्रदेश अद्धिक्ष पद्धिस से बने रहेंगे ये नेता पार्टी ने इस्तिफा किया नामंजूर और इंडिया कॉंग्रेस का मेंटी ने शनिवार को सुनिल जा का इस्तिफा नामंजूर कर लिया उन्होंने तीन मैंने पहले पंजाब पॉंग्रेस के अद्धिक्षिपद्ध से इस्तिफा दे दिया था अब आप हमारे चैनल को एप पर भी देख सकते हैं प्ले स्टोर में जाकर MNS हिंदी लिखिए और एप डाउनलोड करें और उस पर खबरे भी देख सकते हैं लेंग, ट्विटर, हाई की इंस्टाकराम पर भी आप हमारे खबरे देख सकते हैं आप हमारे चैनल को यूटूब पर भी देख सकते हैं अब फिलाल वक्त चला एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देश और दुनिया की तमाँ खबरे देखनी के लिए बने रहे हैं MNS News के साथ नमस्कार